साथ्स्रिया काल मैं हाँ चंचल मनोर सिंग तुसी देख रहे हो अमरत परसार अमरत परसार दे दर्शका दा बहुत बहुत स्वागत है अज जैसी चर्चा करांगे के अमरत पाल सिंग मेंबर परलियामेंट अटे मुखी वारस पन्याव दे हाक विच दिन बदिन स्यासी पार्टियां दे लीडर कठे होई जा रहे हैं के उना नू जेल तो रहा किता जाए क्योंके ओ हून मेंबर परलियामेंट बन गे हैं अटे उना ने अपनी कॉंसीच्वेंसी हलके खडूर साब दे 14-15 लख वसनीकां दे मसलियां बारे उना दे हकां बारे गलबात पारलियामेंट जे रखनी हैं जे मेंबर पारलियमेंट ये उना दा हदकार है और एस सिल्सले विच असी जो चर्चा करनी हैं उस चर्चा तो पहले मेरी आप जी नू गुजारशा है के जे कर तुसी अमरत पर सार नू हुंती कन सबस्क्राइब नी कीता ता इस नू सबस्क्राइब करो इस नू लाइक करो एदी बैल आइकन दबाओ तुसी जे कंटी दबा दे होंगे ता कोई भी वीडियो जो दो उसी एस चैनल ते अपलोड कर देयां उस सिद्धी तो ने मित्रा स्मानिया नाल भी सांजी करो इत्थे दस्णा बड़ा जिरूरी है के ए पहली वायर होया के अमरत पाल दे हाक विच जेडियां गूंजान अब आज़ां उठियां देश दी पार्लियामेंट विच सब तो वड़ी साड़े मुल्क दी ए डेमोक्रेटिक सांजी जिस्ते 555 मेंबर हां उत्थे ए गूंज उठिया है के जो अमरत पाल सिंग नों नैशनल स्क्योर्टी एक्ट विच रख्या है नजर बंद रख्या है जेल जबंद कीता है दी बडूबर असाम बेचर ए इमें लगदा है जिवें अन इलानी एमर्जनसी देश विच लगी ह और तुसी एस गलते भी तौनू हो सकदा है थोड़ी बहुती हरानगी भी होवे के ए जो अवाज उठाई है हमरत पाल सिंग देख्या है ए अवाज साब का मुख मंत्री चरण जी सिंग चन्नी मेंबर पार्लियामेंट जो के जलंदर दी रिजर्व सीट तों बहुत बड़े माजिननल जीते हन उना ने उठाई है ओ कोई उना ने पहली बारी नहीं किया पर पार्लियमेंट विच जिस टांगना लुना ने अमरत पाल सिंग दी रहाईदा केस बिल्ट किता है उसनों सिर्जया है एक नरेटिव बनाया के उसनों छड़या जाना चाहिए ए अपने आप विच एक बहुत बेमिसाल वापरी है कटना और एधे मैं एभी दसना जाना कि कले चरण जी सिंग्य चनी ही नहीं कहरे के अमरत पाल सिंग्ग दी रहाई किती जाए बहुत सारे होर लीडर भी इस गलबारे कहीं ब्यान दे चुके हैं चरण जी सिंग चन्नी जी ने ता कहीं ब्यान उना दी जेतों बाद आम सोशल मीडिया नाल गलबाद विज देते हैं कि उना दी उन रहाई होने चाही दिये बहुत बड़ा मेंडिट मिलिया उना नू एक लख सतानमे हजार वोटां दे उना दी जेतों ही है और उना दे सारे वरोधिया दियां जमानतां जपतों ही है ए जो समर्थन मिलिया है उना नू ए समर्थन कुमाल दा समर्थन है कि उना ने अपनी कंपेइन मी नी किती ओ जेल विच बंद सी खंडूर साब दे कॉंसिच्वेंसी दी पार्लियमेंट हलके दी जनता आप मुहारे उना ली परचार कर रही सी अथे कोलों ही उना ने खर्चा कीता अमर्थबाल सिंग दा कोई भी कोलों खर्चा नहीं लगया सो एश करके चरण जी सिंग चन्नी जी दा एक कहना के उना नूत्रूंत रहा किता जाए ताँ जो वो आके पार्लियमेंट बीच अपना पख रख सकना चरण जी सिंग चन्नी जी पहले भी कह चुके के अमर्थबाल सिंगुरा ने दो वरी सविदान दी सौँ चुकी है इक वरी ताँ जदो उनाने नामीनेशन परया उनाने देश दी घंडता ते सवदान दे विच अपना संपूरन विश्वास जताया नहीं ताँ उना दे जो नॉमिनेशन पेपरसन वो कबूल ही नीसी करने अलेक्शन कमिशन दूजी बारी उनाने जड़ी सौँ चुकी है उनाने फिर कॉंसिटूशन जानी सवदान विच अटे देश दी अखंडता दा जो विश्वास दवाया है ए उनाने ओम बिरला स्पीकर अंजो संसत दे उना दे चेंबर जो नाने ए सौँ चुकी तो इना दा कैने चन्नी जी दा कि एस तो बाद होर की हो सकता है उनानू छड़ना चाहिए उना दा हदिकार है उना दी हुमन राइट सन सो ए बहुत वड़ी गल होई है के पार्लीमेंट विच उना दी रहाईदियां गूंजयां उठियां हाँ एस दे विरोध विच पाजपादे बुलारे सयाद पूना वाला ने जो गल कई हो भी मैं तो अड़े नाल सांजी करदा उस तो तो अनू जो प्राइम निस्टर निरिंदर मोदी जी दी सरकार है ओस दा एस रहाईबारे की विचार है ओस पारे भी तो अनू पता लगेगा सो पूना वाला ने कांगरस तो जवाब मंगया के ओ पार्टी एद से की ओ खालस्तान दे विचार दी हमायत कर दी है और जिस कारण 1984 दी ततकालीन प्राइम निस्टर इंदरा गांदी दी हत्या हुईया ओस बारे ओस दसन गे के की ओ दैशत गर्दी नू ते वाखवादी विचारां दे हाक वेच डटमा स्टैंड लेन दे ए जो ब्यान पार्लियामेंट दे अंदर ही देता है संसद दे विची देता है ए बैस औरी सी बजट जो है उस उपर बोल दे हैं सो मुनावाला ने जो क्या है के खालस्तान दी मांग दी गाल कीती है दैशत गर्दी दी गाल कीती है वो दे बारे मैं एथे दसना चानना अपने दर्शकान हूं के किते भी अमरत पाल सिंग ने खालस्तान दी मांग नी कीती उना ने ए जरूर किया के असी एस मुल्क बीच गुलामा जिक चोटी जी मेने रिटियान उनाsm दे सुनाई कोई नी उनादे हाक नी मिल रहे ते नाहीं उनाने हले तक कोई killing की तियान उना कोई कतलदे case नहीं दर जोए उना कोई दैशत गरदी दा case नहीं आगा सो उना दा हले तक दामन भी साफ है ते उना दी जितनीक भी श्यासी जीवन है पिछले देड़ दो साल दा ओदे बेच अज यही कोई केस नहीं रिजिस्टर होया ना कोई F.I.R है जिस विच के उना ते दैशत गर दी दियां ताहरा लग गया होन कतल करन दियां ताहरा लग गया होन हथ्यारा दी दुर बड़तों दियां ताहरा लग गया होन किसी नुडराया होगे तमकाया होगे तो ए जो B.J.P. जा स्टैंड है ए स्टैंड तो ए गल शपस्ट नजरा दी है कि उन्हां दी जो पालिसी है वो एंटी सिख है कोई भी सिख अगर अपने हकादी राकी करेगा मांग करेगा तां उसनों बीजेपी सरकार इसे नजरिये तों देख दी है और इते मैंनू बड़े अफसोस नालिक गल तोड़े नाल सांजी कर रहे हैं कि जो बादल काली दाला है उसनी 26 साल सांज रही है बीजेपी नाल ते अनकंडिशनल समर्थन दिता हुए आसी परकास सिंग बादल जी ने लेकिन उना तो कोई प्रापती नी होई 26 साल कठे रहन दे बाद भी उस सिखां उपर रही दोश ला रहे हैं दैशत कर दी दा खालस्तान दा जिमे के किसान मूमट सीगी चेड़ी के एक साल एक मीना कुछ दिन दिली दी ब्रुवां थे चारो पासे पन्याब दे किसाना ने प्रोटेस्ट तरने दिते हो एसी पक्के मोर्चे लाए हो एसी प्रोटेस्ट दे उदों भी ओस समय दे एगरीकर्चर मिनिस्टर ने किसाना नूँ खालस्तानी भी क्या दैशत गर्द भी क्या एस परकार सिखा नूँ एस तरह दबा के उना ते प्रेशर बना के रख्या जानदा सो एस प्रेशर दा सिट है के पन्याब दे लीडर हर समय इस पह विच इस खोफ विच रहन दे के जे कर कोई ओ पन्याब दे हाक दी मांग करनगे जा कोई अमरत पाल सिंग दे हाक से बोलेगा ता उसनों खालस्तानी जा दैशतगर्द कहके उस ते कोई कारवाई भी हो सकती है जिमें के तुसी देख्या है बीजेपी ने अपने समय बिच कहीं जर्रलिस्ट कहीं बुद्धी जीवियानों बड़े लंबे समय तों जेल बिच बिना केस चलाए रख्या हुया सो अमरतपाल सिंग अतियोदे साथ्यानों मी उनने इसे परकार नैशनल स्क्योर्टी एक्ट देया दीन जेल बिच रख्या हुन स्वाले पैदा होंगा कि की पन्याब दी सरकार जिस दे मुख मंत्री हन पगवान सिंग मान की ओर नैशनल स्क्योर्टी एक्ट विड्रा करनगे क्योंके ओ मिंबर पार्लियमेंट भी बन गयान उना नुसाब तो वड़े मार्जनल मेंडेट नालो जितेयान अते उना ने कांसीच्यूशन जानी के सविदान विच संपूरन विश्वाश भी अपना प्रगटा दिता है ए जदों पार्लियमेंट विच जो चरंजी सिंग चन्नी ने जो मुद्दा उठाया है के ए एमर्जन्सी दी इस तो वड़ी कोई मिसाल नहीं अनकोशत अननौसी जो एमर्जन्सी लगी वहिया है उदी एक मिसाल है के एक एलेक्टेड मेंबर पार्लियमेंट नूँ जिसने उस दी कॉंसीच्यूशन जो एनना वटा मेंडेट देता उस नूँ नेशनल स्कूर्टी एक्ट वेच बंद करके रख्या हो रहा है सो होण एथे जदो सुवाल पूछया गया पगवान मान जी नूँ कल जिलंदर बीच तो उनना ने बड़ा शपष्ट जवाब दिता के ला एंड आडर दी जो अवस्ता है उस नूँ टूटेल्टी विच वेख्या जान्दा उनना ने यह नहीं किया के अमरतपाल सिंग नूँ जल्दी रहा किता जाएगा जाओना ने उनना ने किया टूटेल्टी विच देख्या जान्दा इत्थे मेरा स्वाल है पज्याब दे मुख मंत्री नूँ के पकवांतमान जी कीगल तोडे टाई साल दे राज विच पज्याब दी जो लौ एंड आडर सिचुएशन है कनून दी जो अवस्ता है ओ पहला ना लोग पैड़ी होगी है जदो तुसी टूटेल्टी विच देख दे हों ते तुसी एक कह रहे हों के पज्याब दी जो सुमुची कनून अते परसाशन दी जो अवस्ता है ओ स्विच अमरत पाल सिंग नो छोड़ना पज्याब दे लेई नुक्सान दाएको सब्दाए पज्याब देख शांती है इदेख कोई शक नहीं अग्ये नालों कोई पैड़ी अवस्ता नहीं चाए फरोतियां करके कतल भी हो रहेयान अते दूसरे जाती दुश्मिनी दे कतल भी रोज मरा अखबारानियां सुर्खियां दा हिस्सा बन देयान पर लोग कां बेच अजेहा कोई आपसी फिरका प्रस्ती वाला टकरा कि ते नजर नहीं आउंदा चोणा होई हैं बिलकुल पीसफुल होई हैं और जेड़ी केंदर दी सतातारी पार्टी है उसनों तेरां सीटां चों तेरां सिफरां ही प्रापत कर सकी उना दिया एक वी कैंडिडेट जित्या नहीं तो इत्थे मैं एभी दसना चालना कि एस तो पहला बीबी हर सिम्रत को और ने जो बादल काली दालवलों मेंबर पार्लियमेंट बठिंडे तो जित्यान जो तो राष्टर परती दे पाशन दे वो बोल रेसन ता उस समय उना ने भी अम्रत पाल दी रियाई दी मांग कीती के उना नो नेशनल स्क्योर्टी एक्ट विच बंद कीता है एक गल्त है उना नो जल्दी रहा करना चाहिए सो मैं एक कह सकता के पजाब दियां सारियां पार्टियां ही जो हन आम आदमी पार्टी तो इलावा उना दी रियाई लिज मांग कर दियां उना आम आदमी पार्टी दे अंदर तिन MPC के मिंबर पार्लियमेंट जो हुने हुने जितके गए हन उना ने एस चरणजी सिंग चंदी बलों छेडी गी बैस उपर उना ने कोई जवाब नहीं दिता कोई उना ने एस बारे एदे वुरुद जाएदे हाक्च नहीं बोले जद के रवनीत बिट्टू जो के हुने हुने लुद्याने तो हार गयान पर फिर भी देश दे प्राइम निस्टर ने उनानू मिनिस्टर आप स्टेट फार रेलवे उना ने चरणजी सिंग चंदी उपर बड़े तिखे हमले कीता है ये उना दी जाती गल सोच सी जा उना दी पार्टी दा ये स्टेंड है सो ये इस परकार असी कैसाग देया के अमरतपाल सिंग दे हाक विच एक ये सोच पजाब विच बिल्ट हो गई है और ये चल भी रही है के उना नो रहा किता जाए उना तो नजर बंदी अठाई जाए ता जो पार्लियामेंट विच आखे ओ अपना स्टैंड सिपस्ट कर सकन अते ओ पार्लियामेंट दियां बैसा विच स्यासी आर्थक ते होर हुमन रैट्स दे मुद्यां उपर गलबात कर सकन ए उना दा हुन अधिकार है एजे मेंबर अफ पार्लियमेंट कॉंसीचूशन जानी सबदान ने उना नू अधिकार देता है कि वो थे बोल सक दें मैं कहीं पैनल डिसकेशन सुनियां जिदे विच पन्याब दे सिरकाट जिदे अनेलसिस्ट अन पुलिटिकल अनेलसिस्ट उना ने भी मांग कीती है के भी अमरतपाल सिंग नू रिहा किता जाए उना विचों एक नाम है ले भी देना है के जगदार सिंग जो के एक आथर भी हन अधिक पलिटिकल अनेलसिस्ट भी हन उना ने क्या है के मैं शुरू तो कह रहे हैं के अमरतपाल सिंग नू रिहा किता जाए वो समर्थन कर दे, मैं भी समर्थन कर दा, एश काल दा, के अमरत पाल सिंग नो जल्दी तो जल्दी रहा किता जाना चाहिदा है, उन्हानो चांस देना चाहिदा है, और देखना चाहिदा है के वो आके की कारवाई कर दे, स्यासी स्टैंड की है उन्हा दा, और वो किस कजम द एजिटेशन चलाना चांदें उन्हाने बड़ा शपस्ट किया है कि वो पंचायत तो लहके पार्लियमेंट तक जो डेमोक्रेटिक सिस्टम विच वोटा दी सपेस ता गल है उस सपेस नूँ असेंबली विच भी पंचायत विच भी पार्लियमेंट विच भी उना दी पार्ट अपने पिता जी दे वलों उधे पे चुना ने एही किया है कि रोमणी गुर्दवारा परबंद कमेटी दियां वोटा मणाओ और ते उना दियां चोना दी त्यारी करो सो जद ओ चोन प्रासेस विच इसा लेना जान दे हां ता ए बड़ा जरूरी बन जानदा के अमरत पाल सिंग दी रहाई जल्दी तो जल्दी किती जाए पर जिस परकार दे ब्यान पन्याब दे मुख मंतरी पर गवांतमान जी दे रहां उस तो इमें लगदा के एना दी ते ग्रे मंतरी अमित शाहन इना दी मिली पोगत नाल ही अमरत पाल सिंग ते उदे साथ्यानों नेशनल स्क्योर टी एक्ट विच बंद करके दिवडु गार रख्या वया असामती जेल जेल पलस उना दी एक साल खोर बदा दी ती गिये नैशनल स्क्यूर्टी एक्ट विज उना नू नजर बंद रखन दी में आद सो ए हुन देखना पेगा के भी सरकार की फैसला लेंदी है सो एस चर्चा नू ये थे समाप्त कर देया अमीद कर देया ये चर्चा तो नू पसांद आएगी या ते तुसी एस नू अपने मित्रा नाल सबंदिया नाल वद तो वद सांजी करोगे शेयर करोगे तनवात सच्रिया का